लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले फिल्म संजू की सफलता को देखने के बाद बॉलेवुड के कई सारे कलाकार और निर्देशक बायोपिक फिल्मों में अपना हाथ आज माना चाहते हैं इसके बाद अब फिल्म तेरी भाब ही है पगले के डायरेक्टर विमोद तिवारी ने कॉमेडी के किंग कहे जाने वाले कपिल शर्मा की बायोपिक फिल्म बनाने की इच्छा जाहिर कर डाली है विनोद तिवारी ने मीडिया से बात करते हुए बताया है कि संजे दत्त के बायोपिक फिल्म संजो देखने के बाद मुझे कपिल शर्मा की बायोपिक फिल्म बनाने की इच्छा हो रही है मुझे लगता है कि कपिल शर्मा की पूरी कहानी दर्शुकों के सामने पेश की जानी चाहिए साल 2010 में हम लोग कपिल शर्मा के साथ एक फिल्म बनाने वाले थे लेकिन उस समय कुछ वजहों के चलते हम उसे नहीं बना पाए थे लेकिन अब हमें लगता है कि कपिल के साथ नहीं तो कोई बात नहीं लेकिन कपिल पर तो फिल्म बनी ही चाहिए जब विनोध से पूछा गया कि क्या आपके दिमाग किसी कलाकार का नाम है जो कपिल की बायोपिक में उनका किरदार निभा सकता है तो उन्होंने बताया अगर कपिल अपनी बायोपिक में खुद काम करने के लिए तयार हो जाते हैं तो उससे अच्छी बात कुछ नहीं होगी लेकिन मुझे लगता है कि कृष्णा अभिशेक भी कपिल शर्मा के किरदार के साथ नयाय करेंगे वो खुद एक अच्छे कॉमेडियन है वो कपिल की जिन्दगी के साथ अच्छे से जुड़ सकते हैं